नमस्ते बच्चों, मैं Seema Singh Anand tutorial kids channel पर आपका स्वागत करती हूँ।
बच्चों, आज की पाठशाला में हम कक्षा पांचवी विषय Hindi. Hindi विषय में बच्चों, आज हमारा पाठ आठ, करो और जानो। बच्चों, ये बात तो सही है, बहुत सारी चीज़ ऐसी है, जब तक हम उसे खुद नहीं करते हैं, तब तक हम नहीं समझ पाते हैं कि क्या है। तो चलो आज हमारा जो पाठ है, जो हम पढ़ेंगे, उसका नाम है करो और जानो। बच्चों, ये जो पाठ है, इस पाठ में बच्चों लोगों को, आप सभी लोगों को बहुत सारे अभिनय करने हैं। ठीक है बच्चों? फल वाले का अभिनय करना है, पंसारी का अभिनय करना है, फूल वाले का करना है और बहुत सारी कृति करनी है। तो चलो हम करते हैं बच्चों, ठीक है? तो सबसे पहले कृति क्या है? फुगड़ी खेलो। तो बच्चों, ये जो फुगड़ी खेलना है, ये महिलाओं का और लड़कियों का बहुत पसंदीदा खेल है। उन्हें फुगड़ी खेलना बहुत पसंद है। शादी विवाह हो या कोई त्योहार हो, फुगड़ी ज़रूर खेली जाती है। बच्चों, फुगड़ी खेलने से ना हमारा शारीरिक व्यायाम भी होता है। फिर उसके बाद है हंसो। बच्चों, हंसना डॉक्टर भी कहते हैं, अगर आपको स्वस्थ रहना है, तंदुरुस्त रहना है तो हंसना बहुत ज़रूरी है। हमारे अच्छे सेहत के लिए हंसना बहुत आवश्यक है। हंसना भी एक कसरत है बच्चों, इससे हमारे फेस के जो मसल है उनकी एक्सरसाइज होती है। फिर है नाचो। बच्चों, नाचना तो किसे नहीं पसंद है। छोटे छोटे बच्चों को भी डांस करना बहुत पसंद होता है। और नाचना बच्चों, ये भी एक व्यायाम है। जब हम नाचते हैं तो हमारे सारे शरीर का व्यायाम होता है। पगड़ी बांधो बच्चों, पगड़ी बांधो, ये हर जाति में पगड़ी बांधना एक रिवाज है। सभी लोग अपने अपने जाति के अनुसार पगड़ी बांधते हैं। झाड़ू लगाओ बच्चों, झाड़ू लगाना ये सफ़ाई अभियान में एक घटक है। हमें अपने घर में झाड़ू लगाना चाहिए। झाड़ू लगाने से क्या होता है बच्चों, जो घर की गंदगी है वो साफ हो जाती है और जब हमारा घर साफ सुथरा रहेगा तो बीमारियाँ भी नहीं होगी। तो इसलिए हमें हमेशा अपने घर में झाड़ू लगाना चाहिए। अब झाड़ू, अगर आपकी मम्मी किसी काम में बिजी है तो आप अपनी मम्मी को मदद करने के लिए अपने घर में झाड़ू ज़रूर लगाइए। ठीक है बच्चों, झाड़ू लगाने के बाद गाना गाना।
बच्चों, गाना गाना भी एक कला है। सभी लोग तो नहीं गा पाते हैं, लेकिन जो गाना गाते हैं वो बहुत सुंदर गाते। गाना जब कोई गाता है तो अगर हमारा मन उदास भी रहता है तो हम खुश हो जाते हैं। जैसे लता मंगेशकर जी, उनके गाने सुनकर अगर कोई बहुत दुखी है तो भी वो खुश हो जाता है। गाना सुनकर हम प्रसन्न हो जाते हैं। रस्सी कूदो। रस्सी कूदना भी बच्चों एक व्यायाम है। रस्सी कूदने से आपके सारे शरीर की व्यायाम हो जाते हैं। और रस्सी तो हम घर में भी कूद सकते हैं, जरूरी नहीं रस्सी कूदने के लिए हमें मैदान में ही जाना है। रस्सी जरूर कूदना चाहिए, इससे हमारा सेहत अच्छा रहता है। रोटी बेलो। बच्चों, रोटी बेलना भी एक कला है। रोटी गोल गोल ही बेली जाती है, तो सभी सभी बच्चे रोटी नहीं बेल पाते हैं। और जो रोटी होती है ना बच्चों, ये हमारे संतुलित भोजन का एक घटक है। रोटी बहुत सारे अनाज की होती है। चावल की रोटी होती है, ज्वारी की रोटी होती है, बाजरे की रोटी होती है, है ना, गेहूं के आटे की रोटी होती है। उसके बाद कपड़े धोना। बच्चों, कपड़े धोना ये भी बहुत अच्छा काम है। अगर हम अपने कपड़े नहीं धोएंगे तो हमारे कपड़े गंदे रहेंगे और गंदे कपड़े हम पहनेंगे तो हम बीमार हो जाएंगे। इसलिए कपड़ा एकदम साफ सुथरा धोना चाहिए। बच्चों, अगर इसमें से आप कोई काम करते हो तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं करते हो तो अभी छुट्टियां चल रही है बच्चों, आप जरूर करिए, आपको बहुत आनंद आएगा। आगे कुम्हार। बच्चों, कुम्हार क्या करता है? कुम्हार मिट्टी से बर्तन बनाता है, है ना। हमारे घरों में मटके पाए जाते हैं, सभी के घरों में अधिकतर मटके होंगे, गमले हैं जिसमें हम पौधे लगाते हैं। ये सब कौन बनाता है? कुम्हार बनाता है। बच्चों, कोई भी व्यवसाय हो वो कभी छोटा बड़ा नहीं होता है। हर व्यवसाय की अपनी एक गरिमा होती है। जैसे किसान भाई है, ये खेती करते हैं। अगर किसान भाई खेती ना करे तो हम लोग क्या खाएंगे? तो किसान है, जैसे डॉक्टर हैं, अगर डॉक्टर अपना काम ना करे, हम बीमार होए तो हम दवा किससे लेंगे अगर कोई डॉक्टर नहीं रहेगा तो। मतलब हर एक काम बहुत जरूरी होता है। पंसारी, पंसारी की दुकान में क्या करते हैं बच्चों? पंसारी की दुकान में जाकर हम सामान लेते हैं। फिर उसका फूल वाली, ये फूल वाली है, ये बहुत सारे फूलों को बेच रही है। कौन कौन से फूल है इसके पास? इसके पास है सेवंती के फूल, और कौन से फूल है? कमल के फूल है, चंपा के हैं, मौलश्री के हैं, गुलाब है, गेंदा है, कनेर है, बेला है, गुड़हल है। ये सारे फूल ये फूल वाली बेच रही है। लोग फूल लेके जाते हैं और माला बना के भगवान जी को चढ़ाते हैं। फिर ये क्या है? फल वाला। ये फल वाले की दुकान है। फल वाला कितना सारा सामान बेच रहा है अपनी दुकान में। देखो कौन कौन से फल है। देखो अंगूर है, केला है, सेब, तरबूज, अनार, संतरा, अनानास, सीताफल। कितने सारे फल है जो ये फल वाला बेच रहा है। दिख रहा है आपको बच्चों? तो बच्चों, ये जो हमारा पाठ है करो और जानो, वो यहीं पे समाप्त होता है। ठीक है बच्चों, अब हम इसके स्वाध्याय के प्रश्नोत्तर करेंगे।
प्रश्न पहला, कोष्टक में दिए गए शब्दों में से उचित शब्द चुनकर चित्र के साथ कृति का नाम लिखो। बच्चों, कोष्टक में बहुत सारे शब्द दिए गए हैं, जैसे हंसो, पगड़ी बांधो, फुगड़ी खेलो, गाओ, नाचो, झाड़ू लगाओ, रोटी बेलो, रस्सी कूदो, कपड़े धो। ये सारे शब्द दिए गए हैं और चित्र है। आपको चित्र देखना है और उसके नीचे नाम लिखना है कि इस चित्र में कौन सी कृति हो रही है। जैसे कि हमारा पहला चित्र है, एक बच्चा है, वो अपने सर पे कुछ बांध रहा है। तो बच्चा क्या बांध रहा है सर पे? पगड़ी बांधो। तो देखो उसके नीचे लिखा गया है पगड़ी बांधो। दूसरा चित्र, दूसरे चित्र में है बहुत सारे बच्चे हैं, वो गा रहे हैं। तो देखो नीचे हमने लगा दिया, लिख दिया है गाओ। तीसरे चित्र में क्या है? दो बच्चे डांस कर रहे हैं, तो उसके नीचे हमने लिख दिया नाचो। फिर अगला चित्र देखो, एक बच्चे का चित्र है, वो हंस रहा है, वो हमें कह रहा है कि हंसो, तो हमने नीचे लिख दिया हंसो। कपड़े धो, ये लड़की क्या कर रही है बाथरूम में बैठ के? कपड़े धो रही है, तो उसके नीचे हमने लिख दिया कपड़े धो। फिर ये बच्ची क्या कर रही है मैदान में? रस्सी कूद है ना, इसके हाथ में रस्सी।
तो हमने उसके नीचे लिख दिया रस्सी कूदो। बच्चों, आपको परीक्षा में ऐसे चित्र बने रहेंगे, आपको कृति का नाम लिखना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, चलो आगे देखते हैं। बच्चों, पहला प्रश्न, मिट्टी के बर्तन कौन बनाता है? उत्तर, मिट्टी के बर्तन कुम्हार बनाता है। प्रश्न दूसरा, अनाज, गुड़, तेल आदि कौन बेचता है? उत्तर, अनाज, गुड़, तेल पंसारी बेचता है। प्रश्न तीसरा, फूल और हार कौन बेचती है? उत्तर, फूल और हार फूल वाली बेचती है। चौथा प्रश्न, फल कौन बेचता है? उत्तर, फल फल वाला बेचता है। बच्चों, हमारी आज की पाठशाला यहीं समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। अगर आप मेरी पाठशाला देखते हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरे पाठशाला को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का चित्र ऑन कर दीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ वो सबसे पहले आपको मिले और आप सभी बच्चे अपनी पढ़ाई अच्छे से कर सको। ठीक है बच्चों, अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों। Thank you for watching.